हेलो बच्चों, सभी को नमस्कार। हमारा आज का लेक्चर है उसमें हम NEET EXAM में जो प्रॉब्लम आई है उसका सॉल्यूशन करेंगे। देखिए, जैसा कि यहाँ पर दो प्रॉब्लम है उनका सॉल्यूशन हम करेंगे। एक प्रॉब्लम 1995 में आई है, एक 8 में आई हुई है 2008 में। इन दोनों का सॉल्यूशन हम यहाँ पर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए, पहली प्रॉब्लम क्या है हमारे सामने लिखी हुई है, if A equals to B T, A यहाँ पर Acceleration है, बी कांस्टेंट है t time, the particle starts from origin with an initial velocity v naught, यानी कि ओरिजिन से वो स्टार्ट हो रहा है जिसकी वेलोसिटी कितनी है v naught. The distance travel by the particle in time t will be, यानी कि टी टाइम पे वो पार्टिकल कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, कहाँ से, ओरिजिन से वो स्टार्ट हो रहा है और ओरिजिन पर वेलोसिटी कितनी है we zero. तो देखिए इसका सॉल्यूशन क्या होने वाला है। देखिए पहला क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन हमें दिया हुआ है a equals to b into में टी, ठीक है। इसको हम लिख सकते हैं d v upon d t, यानी कि Acceleration क्या लिखा जा सकता है d v upon d t equals to b t, ये लिख सकते हैं। आगे डी वी इक्वल्स टू लिखा जा सकता है बी टी इंटू में डी टी, बी कांस्टेंट है, दोनों तरफ इसका इंटीग्रेट कर दें तो डी वी इक्वल्स टू आ जाएगा, बी बाहर आ जाएगा इंटीग्रल के, ये आ जाएगा टी इंटू डी टी, ये आ गया, ठीक है। अब इसका दोनों तरफ हम क्या कर दें इंटीग्रेशन, तो यहाँ से तो आ जाएगा v, ये आ जाएगा b और इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा t square upon two plus एक कांस्टेंट आएगा c। अब इस c की वैल्यू हमें यहाँ पर निकालनी है। अच्छा, वो क्या कह रहा है, जब time t equals to zero है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है we note, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखा यूज कर सकते हैं if t equals to zero then v equals to कितना हो जाएगा, we zero हो जाएगा। तो ये वैल्यू यहाँ पुट कर दें हम, तो देखिए यहाँ पर टी जीरो रखेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा we zero, यानी कि we zero equals to हमारे पास बच गया सी। तो सी की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास we note. ये वैल्यू यहाँ पुट करें तो वेलोसिटी हमारे पास आई b into T square upon में टू प्लस में we note, यानी कि जो कांस्टेंट सी है इस कांस्टेंट की वैल्यू हमारे पास कितनी है we note के इक्वल। जब उसने जो कंडीशन दे रखी है उसके अकॉर्डिंग कि वो कह रहा है टी इक्वल्स टू जीरो है तो उसकी initial velocity v equals to v zero, ये क्या है उसकी इनिशियल वेलोसिटी है। कौन सी वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी। तो इनिशियल वेलोसिटी जब टाइम इक्वल्स टू जीरो होगा तो वहाँ उसका यूज करेंगे तो सी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी we note के इक्वल आ जाएगी। ये वैल्यू हमने यहाँ पुट कर दी तो v equals to हमारे पास ये आ गया। तो अब इसको लिखा जा सकता है dx upon d t, यानी कि वेलोसिटी को ये लिख सकते हैं d x upon d t equals to आएगा बी अपॉन टू इंटू में t square plus v naught के इक्वल। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें क्या पूछा गया है, distance travel by the particle at time t, यानी कि हमें टी टाइम पर उसने कितने डिस्टेंस कवर की जो कहाँ से स्टार्ट हो रहा था, ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा था। तो यहाँ से हमें डिस्टेंस निकालनी है, तो इसको मैं रफ कर देता हूँ, क्या आएगा आंसर देखिए, आगे चलते हम। तो यहाँ से आगे स्टेप जो है उसमें हम चर्चा करें तो हमारे पास आया d x upon d t, d x upon d t की वैल्यू हमारे पास कितनी आई है, बी अपॉन टू इंटू में t square plus v naught, ये आ गया। ठीक है, इसको लिखा जा सकता है d x equals to b upon two t square into d t plus v naught into d t, यानी कि इस डी टी का इधर हमने मल्टीपल कर दिया। अब इस इक्वेशन का दोनों तरफ हम इंटीग्रेट कर दें, इंटीग्रेशन कर दें तो क्या आएगा, integration d x equals to b upon two तो कांस्टेंट है तो इसको तो पहले ही बाहर लिख लें इंटीग्रल के, तो आ जाएगा t square into d t plus v naught उसकी इनिशियल वेलोसिटी है और ये भी क्या है कांस्टेंट, तो इसको भी बाहर लिख दें v naught into d t integral के साथ। ठीक है, अब देखिए इसका इंटीग्रल करेंगे तो आ गया x, ये कितना आ गया x आ गया, यहाँ से बच गया हमारे पास b अपॉन टू, ये बच गया, और इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो जाएगा t की power two plus one upon two plus one plus कितना आ जाएगा v zero into d t का कितना हो जाएगा टी हो जाएगा, क्या हो जाएगा टी, प्लस इसमें भी एक कांस्टेंट आएगा जिसको हमने लिख दिया सी डैश, कितना लिख दिया सी डैश। ठीक है, सी डैश की वैल्यू हम निकाल लेंगे, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी हमें। तो यहाँ से आगे सोल्व करें तो x equals to हमारे पास आया b अपॉन टू और इंटू में यहाँ क्या बच गया टू टी की पावर टू प्लस वन, यानी कि टी की पावर थ्री अपॉन में two plus one three plus आ गया v naught t plus c dash. अब हमें इस कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी है, कितनी आएगी देखिए, वापस क्वेश्चन पे चलते हैं। The particle starts from origin with an initial velocity, ये यानी कि कहाँ से स्टार्ट कर रहा है ओरिजिन से, यानी कि जब t इक्वल्स टू जीरो था उसका इनिशियल यहीं से स्टार्ट होगा, t इक्वल्स टू जीरो था तो x भी कितना होगा उसका जीरो, क्योंकि कहाँ से स्टार्ट कर रहा है वो ओरिजिन से स्टार्ट कर रहा है, तो ओरिजिन x zero से ही होगा। तो ये वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी सी डैश की। तो देखिए क्या करें, X की जगह जीरो रख दूँ तो ये जीरो हो गया, इसमें t की जगह जीरो रख दूँ तो ये जीरो हो गई टोटल टर्म, और ये टर्म भी कितनी हो गई जीरो प्लस क्या आ गया सी डैश, यानी कि सी डैश हमारा कितना आ गया जीरो के इक्वल। किसके इक्वल आ गया जीरो के इक्वल। तो यहाँ से सी डैश की वैल्यू यहाँ रख देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास उस पार्टिकल की टी टाइम पर क्या आ जाएगी, जो उसने डिस्टेंस ट्रेवल की है वो आ जाएगी। तो कितनी आएगी देखते हैं। तो यहाँ से आएगा हमारा x equals to b upon two into T की पावर थ्री अपॉन में three plus v naught t plus इसकी वैल्यू कितनी है जीरो, जीरो रख दी। आगे सोल्व करेंगे तो x equals to कितना आ जाएगा b t की power three upon two into three कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा प्लस we not T. ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का, ये आंसर रहेगा। यानी कि कोई पार्टिकल है जिसके लिए Acceleration है, Acceleration टाइम के रेस्पेक्ट में वेरी कर रहा है, यानी कि लीनियरली वो इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टाइम के, और जो पार्टिकल है वो ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है और ओरिजिन के ऊपर उसकी जो वेलोसिटी है वो कितनी है वी नॉट है। तो पूछा है कि टी टाइम के बाद में उसने डिस्टेंस कितनी कवर की, तो कितनी डिस्टेंस कवर की x equals to b t cube upon six plus v naught t के इक्वल डिस्टेंस उसने कवर की। यही क्वेश्चन जो था ये कब आया हुआ है 1995 में NEET EXAM में आया हुआ है। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे, जो क्या हमें बता रहा है और क्या पूछ रहा है। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन जो 2008 में NEET EXAM में आया हुआ है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। A particle moves in a straight line with a constant acceleration, यानी कि जो उसका Acceleration है वो कांस्टेंट है और स्ट्रेट लाइन में क्या कर रहा है वो मूव कर रहा है। It changes its velocity from 10 meter per second to 20 meter per second, यानी कि वो अपनी वेलोसिटी चेंज कर रहा है 10 मीटर पर सेकेंड से 20 metre per second while passing through a distance 135 metre, यानी कि 135 मीटर की वो डिस्टेंस कवर कर रहा है। उस डिस्टेंस के अंदर वो अपनी वेलोसिटी को चेंज कर रहा है 10 मीटर से 20 मीटर पर सेकेंड से। पूछा क्या इन टी सेकेंड, यानी कि टी सेकेंड में वो कवर, कवर कर रहा है, चेंज कर रहा है। Find the value of t, यानी कि टी की वैल्यू हमें बतानी है। तो हमें क्या दे रखा है सॉल्यूशन देखिए इसका, ए क्या दिया हुआ है कांस्टेंट दिया हुआ है, कांस्टेंट Acceleration है, ए क्या है कांस्टेंट। ठीक है, उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है यू, यू हमें दे रखी है 10 मीटर पर सेकेंड, और फाइनल वेलोसिटी कितनी है मान ये दिया हुआ है 20 मीटर पर सेकेंड। फाइनल कितना दे रखा है 20 मीटर पर सेकेंड हमें गिवन। ठीक है, अच्छा, डिस्टेंस कितनी कवर कर रहा है वो? डिस्टेंस कवर कर रहा है, मान लो एस इसको यूज करें तो 135 मीटर डिस्टेंस वो कवर कर रहा है। तो इसमें हम सबसे पहले तो इसका जो एक्सीलरेशन कांस्टेंट है उसकी वैल्यू निकालते हैं। तो यहाँ पर वैल्यू निकालने के लिए हम न्यूटन थर्ड इक्वेशन का यूज करेंगे, जो क्या है, v square equals to U square plus two A S. ये इक्वेशन, इस इक्वेशन का हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर we square यानी कि इसका v की वैल्यू है तो ये हो जाएगा बीस, ट्वेंटी का square equals to U square कितना है टेन, तो टेन का square plus two A into S कितना है वन थर्टी फाइव है, कितना है वन थर्टी फाइव। इसका स्क्वायर करेंगे होगा फोर हंड्रेड, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड और ये हो जाएगा टू ए इंटू, या इसको ऐसा लिख सकते हैं, चलो ऐसे लिख देते हैं two A into one thirty five, ये हो गया। इसको इधर लेके जाएंगे तो फोर हंड्रेड में से कितना लेस हो गया, हंड्रेड लेस हो गया, तो कितना बच गया हमारे पास थ्री हंड्रेड, यानी कि यह three hundred equals to two A into one thirty five. तो ए इक्वल्स टू हमारे पास आ गया थ्री हंड्रेड अपॉन में टू इंटू वन थ्री फाइव। अब ये इससे कैंसिल हो गया, देखिए वन फिफ्टी, तो ए इक्वल्स टू कितना आया हमारे पास one fifty upon one thirty five. तो ये डिवाइड हो रहा है फिफ्टीन से, तो कितना आ जाएगा ten upon nine metre per second square. यानी कि इस जो पार्टिकल है उसका एक्सीलरेशन हमारे पास कितना आ गया, हमारे पास उसका एक्सीलरेशन आ गया ten upon nine metre per second square के इक्वल। किसके इक्वल आ गया, ten upon nine metre per second square, जो कांस्टेंट हमें दिया हुआ है। यानी कि ए की वैल्यू यहाँ लिख देता हूँ, ए इक्वल टू कितना है ten upon nine metre per second square. अब हमसे वो पूछ रहा है टाइम टी की वैल्यू, किसकी वैल्यू पूछ रहा है, टी की वैल्यू। तो कैसे इसको सॉल्व करें, तो इसमें हम न्यूटन फर्स्ट इक्वेशन का यूज कर लेते हैं। तो v equal to क्या होता है, u plus A T. V हमें दिया हुआ है कितना है बीस, तो बीस लिख दिया ट्वेंटी। U हमें दे रखा है दस, तो दस रख दिया, प्लस a की वैल्यू देखिए कितनी आई टेन अपॉन नाइन इंटू में t, ये आ गया। इसको इधर ले जाएं तो आ जाएगा twenty minus ten equals to ten upon nine into में टी। तो ये कितना बच गया, ट्वेंटी में से टेन गया तो टेन बच गया, equals to ten upon nine into में टी। तो टी कितना आ जाएगा, टी आ जाएगा हमारे पास टेन, इसको इधर मल्टीपल करें, ये तो डिवाइड में आ जाएगा, ये मल्टीपल में, तो टेन इंटू नाइन अपॉन में टेन, टेन से टेन कैंसिल हो गया। तो टी की फाइनली वैल्यू कितनी आई हमारे पास नौ सेकेंड। यानी कि यदि वो 135 मीटर की डिस्टेंस कवर कर रहा है और उसमें अपनी वेलोसिटी को 10 मीटर से 20 मीटर से प्रति सेकंड पर सेकंड के हिसाब से चेंज कर रहा है और उसका Acceleration कांस्टेंट है, तो उसकी जो टाइम की वैल्यू होगी वो कितनी आएगी, 9 सेकंड। कितनी आ जाएगी, 9 सेकंड के इक्वल। तो ये हमारी सेकंड प्रॉब्लम थी जो NEET EXAM में 2008 में आई हुई है। अगले लेक्चर में हम और प्रॉब्लम आपके लिए लेकर के आएंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।